पटाक, 30 सेकिंड में हर खबर टाउंडूर्ट कीजे तक है चीन की अर्थववस्ता पिछले साल की चौती तिमाई में 4 फीस्ती की दर से बड़ी है चीन का फिक्स्ट असेट निवेश 2021 में साल दर साल 4.9 फीस्ती बड़ा अचल संपत्य निवेश 8.5-6 डिलियन डॉलर से जादा रहा जिंग्पिंग सरकार ने साल 2021 के लिए 6 फीस्ती की ग्रोथ रेट का लक्ष रखा था हाना कि इस तौरांच चीन ने 8.91 फीस्ती की बड़ोतरी हसल की चीन की सरकारी निवेश एजनसी सिन्हुआ ने कहा है कि चीन के अर्थववस्ता ने साल 2021 में कोरोना महमारी सहित कई चनोतियों के वापचूत इस्तिर विकास तरच किया है NBS के मताबिक चीन के इंडरिस्टियल प्रोड़क्शन में लगातार बड़ोतरी देखी गई हाइटेक मनुफेक्शरिंग और एक्कुप्मेंट मनुफेक्शरिंग में तेजी से विकास देखने को मिला साल 2021 में चीन की इंडरिस्टियल एंटरपैसिस में 9.6% की बड़ोतरी हुई गए सेक्टर्स की बात करें तो माइनिंग में 5.3% दी, मैनुफेक्शरिंग में 9.8% दी, हाइटेक मैनुफेक्शरिंग में 18.2% दी, एक्कुप्मेंट्स मैनुफेक्शरिंग में 12.9% दी, ग्रोध देखी गई साथी दुनिया में आर्थिक विकास और महामारी की रुख थाम में आगे रहा, यही वजह है कि चीन आर्थिक विकास को लेकर तैटारगेट को हासल करने में सफल रहा है, लेकिन अगला साल यानी 2022 चीन के लिए चिंता जनक रहने वाला है, विशुबैंक के मताबिक साल 2022 मे चीन की आर्थिक ग्रोध तेजी से धीमी होगी, विशुबैंक ने अपने 2022 के आर्थिक पूर्बानवान को भी पांस दसम लब चार फीस्ती से कटा कर पांस दसम लब एक फीस्ती कर दिया है, जो साल 1990 के बास चीन के लिए विकास की दूसरी सबसे धीमी रफता है, चीन ने भले ही एकोनॉमी में तैलक्ष से जादा भड़ा थासित्वी हो, लेकिन एक सच्चाई ये भी है कि चीनी सरकार की नीटियों ने खुद ही ऐसे रोड़े अटकाए हैं कि उडान भरता प्रेगन पचार खाता दिखाई दे रहा है, चीन की आर्थिक प्रगत में देश के रि बाजार में सुस्ति छाई रही, तो वहीं Evergrande Real Estate Group जैसी चीन की दूसरी सबसे वड़ी Real Estate Company भारी भरकम कर्ज से जूज रही है, Evergrande पर दिवालिया होने का खत्रा है, दूसरी ओर Alibaba और Tencent जैसे टेक दिककच कंपनियों पर शिकंजा कसने से यहां भी संकट पैदा हो गया ह इन संकट के चलते अब निवेशक भी चीन से किनारा काटने लगे हैं